आइए आज हम लोग स्टडी करेंगे class twelfth NCERT chemistry part first, जिसका तीसरा चैप्टर है, जिसका नाम है रासायनिक बलगतिकी। अगर इंग्लिश में देखा जाए तो इसको बोलेंगे CHEMICAL KINETICS। तो देखिए हमारे पास दो शब्द हैं, एक हम पढ़ते हैं थर्मोडायनेमिक्स, तो वहाँ डायनेमिक्स शब्द है, यहाँ काइनेटिक्स शब्द है। दोनों शब्दों में क्या अंतर है ये पहले हम लोग समझ लें। तो देखिए नाम है ऊष्मा गतिकी, थर्मोडायनेमिक्स। तो ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है और उस ऊर्जा की गति हो। और यहाँ पर क्या है, CHEMICAL KINETICS यानी रासायनिक बलगतिकी, यानी रासायनिक पदार्थ जो हैं उनमें कुछ ऐसा बल लगे जिसके कारण गति हो, तो इसको CHEMICAL KINETICS बोलेंगे। तो यहाँ पर देखिए लिखा है chemical kinetics help us to understand, understand how chemical reactions occurs. तो कहने का मतलब है कि रासायनिक ऊर्जा के द्वारा कणों की गति के कारण एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ का निर्माण। तो यहाँ पर कणों की गति है और जहाँ पर डायनेमिक्स शब्द लगता है वहाँ पर ऊर्जा की गति है, मतलब ऊर्जा एक स्थान से दूसरे स्थान जाती है। यहाँ पर कण एक रूप से दूसरे रूप में जाएँगे, ये कहने का मतलब है। तो ये इतनी बारीकी हम लोगों ने समझा। अब इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो देखिए रासायनिक बलगतिकी, जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि रासायनिक पदार्थों में कोई ऐसा बल लग रहा है जिसके कारण वो गति कर रहे हैं। तो रासायनिक बलगतिकी हमें यह समझने में सहायता करती है कि अभिक्रियाएं कैसे होती हैं, ठीक ना। तो जो CHEMICAL KINETICS है हमें यह बताती है कि रिएक्शन कैसे होती हैं। तो इस विषय में हम लोग इस चैप्टर में चर्चा करेंगे। अब देखिए आगे पढ़ते हैं और समझ करके निचोड़ निकालते हैं कि आखिर चैप्टर में हम लोग कर क्या रहे हैं। तो रसायन स्वाभाविक रूप से परिवर्तन से संबंधित विज्ञान है। रासायनिक अभिक्रिया द्वारा विशिष्ट गुणों से युक्त पदार्थों का अन्य गुणों से युक्त विभिन्न पदार्थों में परिवर्तन होता है। तो जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर के पानी बनाते हैं तो हाइड्रोजन अलग चीज है, ऑक्सीजन अलग चीज है, और जब मिल जाते हैं तो एक अलग चीज पानी बन जाता है। तो वही कह रहा है कि रासायनिक अभिक्रिया द्वारा विशिष्ट गुणों से युक्त पदार्थों का अन्य गुणों से युक्त विभिन्न पदार्थों में परिवर्तन होता है। किसी रासायनिक अभिक्रिया में रासायनिक निम्नलिखित तथ्य जानने का प्रयत्न करते हैं। तो कोई अगर केमिकल रिएक्शन होती है तो जितने भी केमिस्ट हैं, साइंटिस्ट हैं जो केमिस्ट्री का के बारे में बताते हैं, तो वो किन किन चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं किसी रासायनिक अभिक्रिया या केमिकल रिएक्शन में। तो पहला क्या है पॉइंट, कह रहा है रासायनिक अभिक्रिया होने की संभावना को जो कि ऊष्मागतिकी यानी थर्मोडायनेमिक्स से निर्धारित की जा सकती है। आप जानते हैं कि स्थिर ताप एवं दाब पर जिस अभिक्रिया के लिए डेल्टा जी यानी गिब्स फ्री एनर्जी जीरो से कम होती है, वो अभिक्रिया संभाव्य होती है, यानी अपने आप रिएक्शन होती है। तो डेल्टा जी की वैल्यू अगर निगेटिव होती है तो हमने पीछे पढ़ा है कि वो रिएक्शन ऑटोनोमकली अपने आप होती है, संभाव्य मतलब स्वयं होती है, हमको ऊर्जा नहीं देना पड़ता। किसी सीमा, किस सीमा तक अभिक्रिया होगी इसे रासायनिक साम्य से निर्धारित किया जा सकता है। रासायनिक साम्य यानी केमिकल इक्विलिब्रियम भी, इसके बारे में भी हम पिछले चैप्टर में चर्चा कर चुके हैं। अगला पॉइंट है कि अभिक्रिया का वेग अर्थात अभिक्रिया द्वारा साम्यावस्था तक पहुंचने में लगने वाला समय। तो ये तीन चीजें वैज्ञानिक रसायनज्ञ जानना चाहते हैं कि अभिक्रिया स्वयं होगी या उसको ऊर्जा देके कराना पड़ेगा। तो निष्कर्ष ये निकला कि अगर डेल्टा जी की वैल्यू निगेटिव यानी जीरो से कम है तो अभिक्रिया स्वयं होगी। इसी प्रकार से इक्विलिब्रियम अगर हमें पता चल जाए उस केमिकल रिएक्शन का, तो कितनी सीमा तक अभिक्रिया चलेगी या अभिक्रिया होगी ये पता चल जाएगा। और दूसरी बात, अभिक्रिया का वेग अर्थात अभिक्रिया के साम्यावस्था तक पहुंचने में कितना समय लगेगा। तो ये तीन बातें हैं जो किसी अभिक्रिया के होने पर हमें जानना जरूरी रहेगा। अब आगे देखिए, कह रहा है कि रासायनिक अभिक्रिया को पूर्ण रूप से समझने के लिए अभिक्रिया की संभाव्यता तथा सीमा के साथ साथ इसका वेग तथा इसको निर्धारित करने वाले कारकों को जानना भी समान रूप से महत्वपूर्ण है। तो अभिक्रिया के इक्विलिब्रियम तक पहुंचने में लगा समय, अभिक्रिया स्वयं होगी या एनर्जी देना पड़ेगा, और किस लेवल तक अभिक्रिया होगी यानी केमिकल इक्विलिब्रियम के बारे में, उसके साथ साथ कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो उस केमिकल रिएक्शन को प्रभावित करते हैं, उन कारकों यानी फैक्टर्स के बारे में भी जानना समान रूप से महत्वपूर्ण है। उदाहरणार्थ जैसे कि कौन से प्राचाल निर्धारित करते हैं कि खाद्य पदार्थ कितनी शीघ्र खराब हो जाता है या स्पॉइल यानी बेकार हो जाता है। कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो निर्धारित करते हैं कि खाना हमारा जो रखा जाता है कितनी देर में खराब हो जाएगा? दांत भरने के लिए शीघ्र जमने वाले पदार्थ कैसे अभिकल्प किए जाएं अथवा स्वचालित इंजन में ईंधन के दहन की दर कैसे नियंत्रित होती है? इन सभी प्रश्नों का उत्तर रसायन विज्ञान की उस शाखा द्वारा मिलता है जिसमें अभिक्रिया वेग तथा इसकी अभिक्रिया का अध्ययन तथा इसकी क्रियाविधि का अध्ययन किया जाता है, जिसे रासायनिक बलगतिकी कहते हैं या काइनेटिक्स कहते हैं। तो ध्यान दीजिए कि रासायनिक बलगतिकी में हम क्या अध्ययन करते हैं। तो अभिक्रिया का वेग और इसकी क्रियाविधि का अध्ययन जिसमें किया जाता है कि रिएक्शन किस प्रकार से होती है, उसे रासायनिक बलगतिकी या CHEMICAL KINETICS बोलते हैं। काइनेटिक्स यानी बलगतिकी शब्द की व्युत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द काइनेसिस से हुई है, जिसका अर्थ होता है गति। ऊष्मागतिकी केवल अभिक्रिया की संभाव्यता बताती है, जबकि रासायनिक बलगतिकी अभिक्रिया की गति बताती है। तो ध्यान दीजिए कि ऊष्मागतिकी जो है अभिक्रिया खुद होगी या ऊर्जा दे के कराना पड़ेगा ये बताती है, जबकि जो रासायनिक बलगतिकी है यानी CHEMICAL KINETICS है वो हमको क्या बताती है, अभिक्रिया की गति बताती है। इन दो बातों को ध्यान देना है। अब आगे देखते हैं, कह रहा है कि उदाहरणार्थ ऊष्मागतिकी आंकड़े दर्शाते हैं कि हीरे को ग्रेफाइट में परिवर्तित किया जा सकता है, परंतु वास्तव में इस परिवर्तन की गति इतनी मंद होती है कि परिवर्तन बिल्कुल भी परिलक्षित नहीं होता है। तो कहने का मतलब हीरे को ग्रेफाइट में तो चेंज कर सकते हैं, लेकिन रिएक्शन इतनी धीमे होती है कि परिवर्तन को बिल्कुल भी हम लोग कैलकुलेट नहीं कर पाते हैं, यानी पता नहीं चलता है, परिलक्षित नहीं होता है। परिलक्षित को अंग्रेजी में परसेप्टिबल बोलेंगे, यानी लक्ष्य को कैसे प्राप्त करेगा ये चीज नहीं पता चलती। अतः अधिकांश लोग समझते हैं कि हीरा सदैव ही हीरा रहता है। जब लाखों समय इतना ज्यादा लग जाएगा तो ऐसा लगेगा जैसे हीरा हमेशा हीरा रहा हो और ग्रेफाइट हमेशा ग्रेफाइट रहा हो, जबकि ऐसा नहीं होता।
बलगतिकी अध्ययन न केवल रासायनिक अभिक्रिया के वेग को निर्धारित करने में मदद करती है, अपितु उन परिस्थितियों का भी वर्णन करते हैं जिनके अभिक्रिया वेग में परिवर्तन लाया जा सकता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है कि बल की गतिकी जो है या CHEMICAL KINETICS केवल रिएक्शन के वेग को नहीं बताएगा, बल्कि उसके अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन कैसे लाया जा सकता है ये भी बताएगा। कुछ कारक जैसे सांद्रता, ताप, दाब तथा उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करते हैं। तो कुछ ऐसे फैक्टर हैं जैसे concentration, temperature, pressure and presence of catalyst reaction की रेट को प्रभावित करते हैं या अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करते हैं। स्थूल स्तर पर हमारी रुचि पदार्थों की कितनी मात्रा प्रयुक्त तत्व अथवा निर्मित हुई है और उनके उपभोग अथवा निर्मित होने की दर में होती है। तो बड़े पैमाने पर, स्थूल स्तर मतलब बड़े पैमाने पर हमारी जो रुचि होगी वो सिर्फ इस बात पे होगी कि पदार्थों की कितनी मात्रा प्रयुक्त अथवा निर्मित हुई है और इनके उपभोग, उपभोग अथवा निर्मित होने की दर में, दर में होती है, मतलब किस दर से निर्मित होती है और कितनी मात्रा निर्मित हुई या उपभोग हुई यानी खर्च हो गई, इस बात को महत्व देंगे। आणविक स्तर पर यानी मॉलिक्यूलर लेवल पर अभिक्रिया की क्रियाविधि में संघट्ट करने वाले अणुओं के विन्यास तथा ऊर्जा को सम्मिलित करते हुए विचार विमर्श किया जाता है। अगर हम मॉलिक्यूलर लेवल पर देखें, बहुत छोटे पैमाने पर, स्थूल स्तर पर मतलब बड़े पैमाने पर, आणविक स्तर मतलब बहुत सूक्ष्म पैमाने पर, तो हम जो पार्टिकल या मॉलिक्यूल टकराते हैं तो उनके टकराने की ओरिएंटेशन क्या है, विन्यास, और कितनी ऊर्जा सम्मिलित होती है इस टक्कर के लिए जरूरी होती है, इस पर विचार विमर्श किया जाता है। अब देखिए आगे क्या कह रहा है, कह रहा है इस एकक में हम अभिक्रिया के औसत एवं तात्कालिक वेग तथा इन्हें प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करेंगे। तो इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, एक तो रिएक्शन के रेट के बारे में पढ़ेंगे और दूसरी बात इनको प्रभावित करने वाले फैक्टर के बारे में पढ़ेंगे। अब संघट्टवाद यानी कोलिजन थियरी के विषय में कुछ प्रारंभिक जानकारी भी इसमें दी गई है। तो कोलिजन थियरी है, उसमें कुछ छोटा मोटा जानकारी आपको इस चैप्टर में मिलेगी। तथापि इन सबको समझने के लिए आइए हम पहले अभिक्रिया वेग के विषय में समझें। तो सबसे पहले जब शुरुआत की जा रही है तो सबसे पहले हम लोग रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में समझेंगे, अभिक्रिया के वेग के बारे में समझेंगे, इसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो rate of the chemical reaction यानी रासायनिक अभिक्रिया का वेग। तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। जब ये बात समझ लेंगे तभी हम आगे पढ़ेंगे। तो कह रहा है कुछ रासायनिक कुछ अभिक्रियाएँ जैसे आयनिक अभिक्रियाएँ अत्यधिक तीव्र गति से होती है। तो ध्यान दीजिए जो आयनिक रिएक्शन है बहुत ज़्यादा तेज़ी से होती है। एग्जाम्पल जैसे सिल्वर नाइट्रेट के जलीय विलयन में सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन मिलाने पर सिल्वर क्लोराइड का अवक्षेपण अतिशीघ्र होता है। तो सिल्वर नाइट्रेट का अगर जलीय विलयन है यानी पानी में बनाया गया सॉल्यूशन है, उसमें NaCl यानी सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन यानी पानी का सॉल्यूशन मिला दिया जाए तो सिल्वर क्लोराइड का प्रेसिपिटेट बहुत शीघ्र तैयार हो जाता है, यानी AgCl तली में थक्का के रूप में बहुत जल्दी जम जाता है, जिससे पता चलता है कि आयनिक अभिक्रियाएँ बहुत तीव्र होती। दूसरी ओर कुछ अभिक्रियाएँ बहुत मंद होती हैं, जैसे वायु व आर्द्रता की उपस्थिति में लोहे पर जंग लगना। तो लोहे पर जंग लगना ये बहुत धीमी गति से होता है। कुछ रासायनिक अभिक्रियाएँ ऐसी भी होती हैं जो मध्यम वेग से होती हैं, जैसे इक्षु शर्करा यानी गन्ने की शुगर, केन शुगर का प्रतिलोम तथा स्टार्च का जल अपघटन। तो इक्षु शर्करा यानी केन शुगर का प्रतिलोमन यानी उल्टा तथा स्टार्च का जल अपघटन यानी हाइड्रोलिसिस ऑफ स्टार्च। तो इसको थोड़ा अंग्रेजी में देखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। तो कह रहा है कि इन्वर्जन ऑफ केन शुगर यानी इसका उलटना, उल्टा हो जाना, मतलब केन शुगर फिर से जो है उल्टा, उल्टे मतलब रिएक्शन अपोजिट हो, और हाइड्रोलिसिस ऑफ स्टार्च। तो केन शुगर यानी इक्षु शर्करा का प्रतिलोमन, प्रतिलोपन तथा स्टार्च का जल अपघटन ये हमारी मीडियम रेट के रिएक्शन है। क्या आप प्रत्येक संवर की अभिक्रियाओं के अनुदाहरण सोच सकते हैं? यानी fast reaction, slow reaction, medium reaction के अन्य उदाहरण के हम सोच सकते हैं। तो आप जानते हैं, जानते ही होंगे कि स्वचालित वाहन की गति को उसकी स्थित परिवर्तन अथवा निश्चित समय में तय की गई दूरी के बीच संबंध से व्यक्त करते हैं। तो जो अपने आप ऑटोमोबाइल हमारे वाहन है, जैसे मोटरसाइकिल है, तेल डाल दो तो अपने से गति करती है, हमें मेहनत नहीं करना पड़ता। तो कह रहा है इनकी स्थित परिवर्तन अथवा निश्चित समय में तय की गई दूरी के बीच में संबंध व्यक्त करते हैं।
इसी प्रकार से किसी अभिक्रिया की गति तथा वेग को इकाई समय में अभिक्रियकों तथा उत्पादों की सांद्रता के परिवर्तन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। तो जैसे कोई गाड़ी चलती है तो कितने समय में कितने किलोमीटर चली, ये हम व्यक्त करते हैं। इसी प्रकार से कोई अभिक्रिया या रिएक्शन होती है तो अभिक्रियकों यानी रिएक्टेंट या प्रोडक्ट के कंसंट्रेशन में चेंज कितने समय में कितना हुआ, इसके द्वारा रेट ऑफ रिएक्शन को परिभाषित किया जाता है। अधिक सुस्पष्टता के लिए इसे किसी एक अभिक्रियक की सांद्रता में ह्रास की दर अथवा किसी एक उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि की दर के द्वारा व्यक्त करते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि अभिक्रियक और उत्पाद यानी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की बात करें तो अभिक्रिया अगर आगे बढ़ेगी तो रिएक्टेंट हमारा कम होगा, प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा। तो वही कह रहा है कि अभिक्रियक की मात्रा में कमी या उत्पाद की मात्रा में वृद्धि की दर से व्यक्त कर सकते हैं। अब देखिए आगे कह रहा है, कह रहा है एक काल्पनिक अभिक्रिया पर यह मानते हुए विचार करेंगे कि आयतन स्थिर है, अभिक्रियक आर का एक मोल उत्पाद पी का एक मोल निर्मित करता है। तो किसी पात्र में ले लिए, मान लीजिए उसका आयतन फिक्स है यानी वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो उसमें रिएक्शन हो रही है तो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है। अभिक्रियक यानी रिएक्टेंट को आर माना है, प्रोडक्ट यानी उत्पाद को पी माना है, तो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है। यदि समय T1 एवं T2 पर आर एवं P की सांद्रताएँ क्रमशः R1 एवं P1 तथा R2 एवं P2 हो तब, तो मान लीजिए T1 समय में R1 से P1 बनता है, T2 समय में R2 से P2 बनता है, तब क्या होगा, तब delta T equal to T two minus T one हो जाएगा। ज़्यादा में कम घटाएँगे, देखिए T two minus T one, तो डेल्टा आर ये कंसंट्रेशन है आर का, तो ये इसलिए ब्रैकेट में बंद किया है कि केवल कंसंट्रेशन से मतलब है, equal to concentration of R two minus concentration of R one, या delta P equal to concentration of P two minus concentration of P one. तो जो आर आर वन और are to बन रहे थे तो are to में आर वन को घटाना है, प्रोडक्ट का अगर कंसंट्रेशन निकालेंगे तो पी टू में पी वन घटाना है। इस प्रकार से हमको लिखना है, यानी ज़्यादा समय वाले से कम समय वाले में घटाना है, चाहे प्रोडक्ट हो चाहे रिएक्टेंट हो। समय को भी घटाएँगे तो ज़्यादा में कम घटाना, इस बात को हमें ध्यान देना।
अब देखिए आगे देखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। कह रहा है उक्त व्यंजकों को बड़ा कोष्ठक मोलर कंसंट्रेशन व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो जैसे हमने बताया कि कंसंट्रेशन मतलब है, इसका अगर बड़े ब्रैकेट में बंद कर दें तो वही कह रहा है कि मोलर कंसंट्रेशन मानेंगे जो बड़े ब्रैकेट में बंद है। तो आर में ह्रास होने की दर, अब ये रिएक्टेंट है यानी अभिकर्मक है तो ये कम होगा, उत्पाद यानी प्रोडक्ट ज्यादा होगा। तो रिएक्टेंट में ह्रास होने की दर बराबर आर की सांद्रता में ह्रास बटे समय। जैसे चाल बराबर दूरी बटे समय, तो अभिक्रिया का वेग बराबर सांद्रता में ह्रास बटे समय। रिएक्टेंट के लिए, प्रोडक्ट के लिए उत्पाद में की सांद्रता में वृद्धि बटे समय। बिल्कुल उसी तरह जैसे चाल बराबर दूरी बटे समय या वेग बराबर विस्थापन बटे समय, तो उसी प्रकार यहाँ पर होगा कि रिएक्टेंट के ह्रास की दर बराबर रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन में ह्रास बटे समय बराबर minus delta concentration molar concentration of R यानी रिएक्टेंट अपान डेल्टा टी। चूंकि ह्रास हो रहा है इसलिए माइनस साइन लगा, ह्रासमेंट हो रहा है इसलिए माइनस साइन। और P में वृद्धि की दर बराबर P की कंसंट्रेशन में वृद्धि बटे समय यानी प्रोडक्ट या उत्पाद की कंसंट्रेशन में वृद्धि बटे समय बराबर positive delta molar concentration of P upon delta T। चूंकि वृद्धि हो रही है, कंसंट्रेशन बढ़ रहा है, इसलिए पॉजिटिव साइन। तो साइन भी किस तरह लगाया जा रहा है और क्यों लगाया जा रहा है, इस बात को भी हम अच्छे से समझते चलेंगे। अब देखिए आगे बता रहा है कि क्योंकि अभिक्रियकों यानी रिएक्टेंट की सांद्रता घटती है तथा अतः डेल्टा आर एक ऋणात्मक मात्रा है, जैसा हमने यहाँ पर लिखा है। तो क्यों निगेटिव साइन लगा है ये भी हम समझ लिए। अभिक्रिया वेग को धनात्मक मात्रा में प्राप्त करने के लिए इसे ऋण वन से गुणा करते हैं। समीकरण तीन दशमलव एक तथा तीन दशमलव दो औसत अभिक्रिया वेग आर एवरेज को निरूपित करते हैं। तो अभिक्रिया के औसत वेग की अगर बात करेंगे तो उसे आर एवरेज लिखेंगे। औसत अभिक्रिया वेग अभिक्रियकों तथा उत्पादों के सांद्रता परिवर्तन तथा परिवर्तन में प्रयुक्त समय पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर देखिए अगर एवरेज निकालेंगे तो अभिक्रिया मतलब रिएक्टेंट या उत्पाद के कंसंट्रेशन में जो चेंज है उसके साथ साथ टाइम में जो चेंज हो रहा है उस पर भी निर्भर करेगा।
अब देखिए चित्र तीन दशमलव एक नीचे दिखाया जा रहा है, तो इस चित्र को देख करके हम लोग कुछ बातें समझने का प्रयास करेंगे। तो अभिक्रिया का तात्क्षणिक एवं औसत वेग, तो अभिक्रिया का तात्क्षणिक एवं औसत वेग, तात्क्षणिक मतलब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, उसी क्षण। तो क और खा ये जो दिखाए गए हैं दो, तो इनके बारे में हम देखते हैं। तो अभिक्रिया की सांद्रता यानी कंसंट्रेशन को वाई एक्सिस पे लिखा है, टाइम को एक्स एक्सिस पे लिखा है। तो यहाँ पर देखिए ये आर वन है और ये are to है, यानी ये पहले है कंसंट्रेशन अभिक्रिया शुरू होते समय और ये बाद का है, जैसा हमने ऊपर पढ़ा है। तो पहले कंसंट्रेशन देखिए ज़्यादा है, इसलिए आर वन को ऊपर रखा गया है। यहाँ से जितना ज़्यादा ये दूरी पर होगा केंद्र से, इसका मतलब उसका कंसंट्रेशन ज़्यादा है। तो ये ज़्यादा कंसंट्रेशन है, ये कम है। तो अब देखिए यहाँ पर ये कंसंट्रेशन डॉट डॉट यहाँ मिलाया और ये कंसंट्रेशन डॉट डॉट यहाँ मिलाया, और ये जो यहाँ से यहाँ के बीच का है ये कंसंट्रेशन में चेंज डेल्टा आर है। डेल्टा आर कंसंट्रेशन का मतलब मोलर कंसंट्रेशन। अब देखिए आर एवरेज अगर निकालना हो तो minus delta molar concentration of reactant upon delta T equal to minus molar concentration at T two समय पर are to और टी वन समय पे R one upon T two minus T one. इस प्रकार से लिख सकते हैं। जैसा हम फिजिक्स में पढ़ते थे वेग बराबर विस्थापन बटे समय, तो यहाँ पर कंसंट्रेशन बटे टाइम होगा, बस इतना ही अंतर है और कोई अंतर नहीं है। तो ये एवरेज आ गया, एवरेज। और इंस्टेंटेनियस का मतलब किसी विशेष क्षण में, तो अगर विशेष क्षण में निकालेंगे तो बहुत कम समय की बात होगी। तो डेल्टा की जगह देखिए डी लिख दिया है, तो R instantaneous equal to minus D molar concentration of R upon D T equal to minus slope या ढाल। तो ये स्लोप जो है देखिए लकीर खींची गई है, तो अगर ये स्लोप खींच दें, इसको ऐसे मिला दें, इसको ऐसे मिला दें, तो ये वाई एक्सिस को व्यक्त करेगी। तो वाई एक्सिस में कंसंट्रेशन दिया है तो ये डी आर हो गया। बहुत कम के लिए, ज़्यादा के लिए डेल्टा आर लिखते हैं, कम के लिए डी, मोलर कंसंट्रेशन ब्रैकेट में आर, और बहुत कम समय के लिए डी टी लिखा गया। तो आर इंस्टेंटेनियस यानी तात्क्षणिक वेग जो है अभिक्रिया का, वो minus D R by D T हो जाएगा। इसी को माइनस में स्लोप कहेंगे, स्लोप यानी ढलान है। देखिए ऐसे ढालू हो रहा है ना, तो ढलान होगा।
तो ये दो चीज़ें हमारे निकल के आ गई कि एक आर एवरेज है और एक इंस्टेंटेनियस, एक औसत वेग है अभिक्रिया का, एक तात्क्षणिक वेग है। तात्क्षणिक वेग को माइनस स्लोप से निर्देशित करेंगे। अब इसको देखते हैं तो यहाँ पर खा में देखिए, यहाँ पर कंसंट टाइम है एक्स एक्सिस पे, वाई पर उत्पादों की सांद्रता है। यहाँ पर देखिए अभिकर्मक यानी रिएक्टेंट जो अभिक्रिया कर रहे हैं लगातार घट रहे हैं, इसलिए ग्राफ का ढलान ऐसे जा रहा है। यहाँ पर देखिए लगातार बढ़ रहे हैं, तो जब शुरुआत नहीं हुई थी रिएक्शन की तो जीरो उत्पाद था, तो जीरो से शुरू हो रहा है। और यहाँ पर देखिए जब रिएक्शन से उत्पाद नहीं बन रहे थे तो रिएक्टेंट यानी अभिकर्मक की मात्रा अधिकतम थी, इसलिए ग्राफ यहाँ से चल रहा है जीरो से अधिकतम दूरी से। तो ध्यान दीजिए कि कौन सा ग्राफ कैसे बनाया गया है, क्यों ये केंद्र बिंदु से है, ओरिजिन से, और क्यों ये सबसे ऊपर से है, ये हमने आपको बता दिया। तो उत्पाद जब नहीं बना था तो जीरो उत्पाद की मात्रा थी तो जीरो से शुरू हो रहा है, और अभिकर्मक जब उत्पाद नहीं बना था तो अधिकतम मात्रा थी, तो इसलिए यहाँ से शुरू हुआ। अब धीरे धीरे घटती जाएगी क्योंकि घट घट के उत्पाद बनेगा, इसलिए ढलान घटती जा रही है। ये ढलान बढ़ती जा रही है क्योंकि अब रिएक्टेंट से उत्पाद बढ़ते जाएंगे, इसलिए बढ़ती जा रही है। तो समय इधर हो गया, उत्पाद की सांद्रता यानी कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट इधर हो गया, बल्कि मोलर कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट। तो ये P1 है, ये P2 है। तो देखिए P1 यहाँ पर है T1 समय में, और P2 यहाँ पर T2 समय में है। तो इन दोनों बिंदुओं को ऐसे मिलाया गया, तो केंद्र से मिलाएंगे तो एक ढलान ऐसे प्राप्त होगी। तो आर एवरेज क्या होगा, delta P upon delta T होगा। ये डेल्टा P हो जाएगा P two minus P one, और ये डेल्टा T हो जाएगा T two minus T one. ज़्यादा में कम को घटाना, यानी बाद वाले में पहले वाले को, ये कह सकते हैं समय में जो ज़्यादा और कम है इसके हिसाब से। तो P two minus P one upon T two minus T one, ये आर एवरेज है। और इंस्टेंटेनियस अगर निकालेंगे तो ये डी टी हो जाएगा एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में डी पी हो जाएगा, तो R instantaneous D P upon D T हो जाएगा। यही ढाल या स्लोप होगा। तो देखिए प्रोडक्ट वाला जो ढाल है वो पॉजिटिव है, रिएक्टेंट वाला निगेटिव है, इस बात को ध्यान देना। और रिएक्टेंट वाले में देखिए यहाँ माइनस साइन है, प्रोडक्ट वाले में यहाँ प्लस साइन है, इस बात को भी ध्यान देना है। निगेटिव इसलिए क्योंकि ये घट रहा है, पॉजिटिव इसलिए है क्योंकि ये बढ़ रहा है। तो यहाँ सब जगह निगेटिव है, यहाँ सब जगह पॉजिटिव है, इस बात को गंभीरता से समझना है।
अब देखिए आगे आ जाता है अभिक्रिया वेग की इकाइयाँ। तो अभिक्रिया वेग की इकाइयाँ, तो इनको पढ़ने से पहले हम लोग ये क्वेश्चन पर विचार करते हैं, इसके बाद उसको पढ़ेंगे। तो उदाहरण तीन दशमलव एक है, कह रहा है C four H nine C L, इसको ब्यूटिल क्लोराइड बोलेंगे, कि विभिन्न समय पर दी गई सांद्रताओं से अभिक्रिया C four H nine C L plus H two O से C four H nine O H plus H C L के लिए विभिन्न समय अंतरालों में औसत वेग की गणना कीजिए। तो एवरेज वेलोसिटी हमको निकालना है किसी इस रिएक्शन की, ठीक ना। तो टाइम पर से, टाइम पर सेकंड में दिया गया है, कंसंट्रेशन मोल पर लीटर में दिया गया है। यहाँ पर ये C four H nine C L का कंसंट्रेशन दिया गया है और कितने टाइम पर कितना कंसंट्रेशन है सेकंड में वो दिया गया है। तो कह रहा है एवरेज वेलोसिटी हमको निकालना है इस रिएक्शन की। तो देखते हैं, बड़ी आसानी से निकलेगा। तो कह रहा है हम हम विभिन्न समय अंतरालों पर सांद्रता में परिवर्तन की गणना कर सकते हैं, अतः हम औसत वेग यानी डेल्टा आर को डेल्टा टी से भाग देकर ज्ञात कर सकते हैं। तो चूंकि ये रिएक्टेंट है इसलिए डेल्टा आर लिखा गया है, अभिकर्मक है, उत्पाद देखिए इधर है तो रिएक्टेंट है इसलिए डेल्टा आर लिखा गया है। तो डेल्टा टी से भाग दे देंगे तो एवरेज हमारा रिएक्शन का रेट निकल आएगा। तो यहाँ पर देखिए ब्यूटिल क्लोराइड, ब्यूटिल क्लोराइड के जल अपघटन का औसत वेग, तो C four H nine C L T one समय पर मोल पर लीटर में कितना है, टी वन समय अगर ये जीरो माने तो ये जीरो पॉइंट हंड्रेड है, और C four H nine C L कितना होगा, तो टी टू समय पर C four H nine C L ये है, समय कितना है टी टू पचास है। इसी प्रकार से आगे लिखते चलेंगे। तो देखिए लिखना कैसे है इसको समझ लीजिए। ये टी वन है, टी वन और ये टी टू है, तो टी वन टी टू ये हो गया, तो टी वन टी टू पर कंसंट्रेशन ये हो गया आर वन आर टू, तो टी वन टी टू और ये concentration R one R two reactant का आर वन आर टू।
फिर टी वन टी टू तो T one T two T one T two तो concentration R one R two तो आर वन आर टू ऐसे क्रम से लिखते चलेंगे। इसी प्रकार से ये लिख गया, फिर ये टी वन टी टू दो सौ तीन सौ, दो सौ तीन सौ, ये दो सौ तीन सौ, दो सौ तीन सौ, तो फिर ये आर वन आर टू ये देखिए लिखा गया, ये और ये, ऐसे ही क्रम से ये टी वन टी टू तो ये आर वन आर टू हो जाएगा, ये टी वन टी टू होगा तो ये आर वन आर टू, इसी के आगे लिखते चले जाएंगे, ये आर वन आर टू, फिर ये टी वन टी टू तो ये आर वन आर टू, ऐसे क्रम से हम लिखते चले जाएंगे। जब ये पूरा क्रम लिख लेंगे तो फिर यहाँ क्या करेंगे, R average into ten to power four mole per litre per second में व्यक्त किया गया है। यहाँ पर क्या है, मोल पर लीटर में है। ये देखें यहाँ पर एक दो तीन चार अंक बाद दशमलव है, तो यहाँ पर आर एवरेज में टेन टू पावर फोर का गुणा किया है ताकि ये दशमलव हटाया जा सके, तो कैलकुलेट करने में आसानी होगी। तो ये R average into ten to power four इधर माइनस में रहेगा, इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा। यहाँ से देखिए तो क्या होगा, आर एवरेज में क्या होगा, फिर वही R two minus R one बटे T two minus T one करेंगे। तो यहाँ पर देखिए minus C four H nine C L, ये टी टू पे है, minus C four H nine T one पे बटे T two minus T one. तो कुल मिलाकर के ये माइनस ये अपान ये माइनस ये हो जाएगा। तो सॉल्व करेंगे, देखिए ध्यान दीजिए, ये माइनस ये R two minus R one upon T two minus T one, solve करेंगे तो वन पॉइंट नाइन जीरो आ जाएगा। देखिए निगेटिव में आएगा और निगेटिव लगा है तो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि ये कम है ये ज़्यादा है, कम में ज़्यादा घटाएंगे तो निगेटिव में आएगा, तो निगेटिव और निगेटिव लगा है तो पॉजिटिव में आंसर आएगा। इसी प्रकार से आगे इसमें इसको घटाएंगे ऊपर रहेगा, R two minus R one upon T two minus T one ये नीचे रहेगा। ऐसे पूरा करेंगे तो ये वैल्यू निकल करके आ जाएगी। तो इस प्रकार से हमको क्वेश्चन सॉल्व करना है। अब आगे आ जाता है अभिक्रिया वेग की इकाइयाँ, तो इसकी स्टडी हम लोग अगले लेक्चर में करेंगे। आज बस यहीं तक।